jaihind दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं NDA and CDS के बारे में। What is difference between NDA and CDS, दोनों एग्ज़ाम में similarities क्या क्या हैं, डिफरेंसेस क्या क्या हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं NDA और CDS होता क्या है। तो NDA जैसा कि आप सभी जानते हैं, इसका फुल फॉर्म होता है NDA defence, sorry National Defence Academy, and CDS का फुल फॉर्म होता है Combined Defence Services. तो इन दोनों के एग्ज़ाम्स होते हैं, फिर एसएसबी होती है, एसएसबी इंटरव्यू होती है, उसके बाद मेडिकल एग्जामिनेशन यानी कि मेडिकल टेस्ट होता है, और फिर मेडिकल होने के बाद हम आर्म फोर्सेस में ऑफिसर्स की रैंक के लिए तैयार होते हैं। तो NDA और CDS दोनों में यही है। आइए जानते हैं दोनों में डिफरेंसेस क्या-क्या हैं। तो सबसे पहले एज क्राइटेरिया देखते हैं। तो NDA में जाने की एज sixteen and half to nineteen and half होती है, यानी कि साढ़े सोलह साल से लेके साढ़े उन्नीस के बीच एज होनी चाहिए। और फॉर्म अप्लाई करने की जो एज होती है वो फिफ्टीन एंड हाफ से एटीन एंड हाफ के बीच ही होती है, क्योंकि फॉर्म अप्लाई करने से लेकर NDA में जाने तक में वन ईयर का टाइम लग जाता है। इसलिए हमने यहाँ दो तरह की एजेस का जिक्र किया है। वहीं पर यदि बात करें CDS के लिए, तो CDS के लिए एज 19 से 24 इयर्स होनी चाहिए। कहने का मतलब ये है कि NDA की एज खत्म हो जाने के बाद CDS की एज स्टार्ट होती है। इसके बाद हम जानते हैं एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में कि NDA और CDS के लिए एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए। तो NDA का फॉर्म अप्लाई करने के लिए ट्वेल्थ पास आउट या ट्वेल्थ अपीयरिंग होना चाहिए। आई I mean mean, या तो आप ट्वेल्थ का एग्ज़ाम दे रहे हों या फिर ट्वेल्थ पास कर चुके हों, तभी आप NDA का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। एक और बात, आप चाहे किसी भी स्ट्रीम से ट्वेल्थ कर रहे हों, आप NDA का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, चाहे आर्ट साइडेड हो या बायो के student हो। I mean other than mathematics student भी NDA का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। बस ध्यान ये रखना है कि आप आर्ट साइडेड हैं तो केवल और केवल आर्मी के लिए एलिजिबल हैं। लेकिन हाँ, NDA का जो पेपर होगा वो आप उसमें आपको मैथमेटिक्स सॉल्व करनी होगी, क्योंकि दो पेपर्स होते हैं, एक मैथमेटिक्स का पेपर और दूसरा जीएटी का पेपर। तो मैथमेटिक्स का पेपर ऐसा नहीं है कि आप आर्ट साइडेड हैं तो मैथमेटिक्स का पेपर अप्लाई नहीं, पेपर को डन नहीं करेंगे, उस पेपर को भी आपको सॉल्व करना होगा, ठीक है। नेवी और एयरफोर्स के लिए आप एलिजिबल नहीं होंगे। अगर आप मैथमेटिक्स के student नहीं हैं तो नेवी और एयरफोर्स के लिए आप अप्लाई नहीं कर सकते।
केवल और केवल आर्मी के लिए एलिजिबल है। cds की बात करें तो Combined Defence Services में अप्लाई करने के लिए हमारे पास डिग्री होनी चाहिए। आ, कोई भी बैचलर या इससे एबव डिग्री अगर है तो आप cds के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बैचलर डिग्री अपीयरिंग वाले भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, केवल ट्वेल्थ के बेस पर cds का फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते। आइए जानते हैं फ्रीक्वेंसी ऑफ एग्ज़ाम क्या है। तो NDA और cds दोनों के एग्ज़ाम एक साल में दो बार होते हैं, एवरी सिक्स मंथ इसका फॉर्म आता रहता है। बात करते हैं एग्ज़ाम की, तो NDA में दो पेपर्स होते हैं। फर्स्ट पेपर मैथमेटिक्स का होता है, जैसे मैंने अभी अभी आपको बताया, और सेकंड पेपर जो होता है वो जीएटी का होता है। दोनों ही पेपर्स टू एंड हाफ आवर्स के होते हैं। GAT means general ability test. इसमें English, physics, chemistry, bio, history, geography, civics, economics, polity, इन सभी के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। और cds में जो होता है वो तीन पेपर्स होते हैं, मैथमेटिक्स, जीएटी, इंग्लिश। जिन्होंने मैथमेटिक्स, जिन्होंने ओटीए के लिए अप्लाई किया है उन्हें मैथमेटिक्स का एग्ज़ाम नहीं देना होता। और NDA में जो मैथमेटिक्स आती है फर्स्ट पेपर में, वो मैथमेटिक्स इलेवेंथ और ट्वेल्थ की मैथमेटिक्स होती है, यानी कि एडवांस्ड मैथ्स होती है। और cds में जो मैथमेटिक्स आती है, cds में जो मैथ्स का पेपर होता है वो एडवांस्ड मैथ नहीं होता है, वो टेंथ लेवल की जो मैथमेटिक्स होती है वो ही मैथमेटिक्स उसमें पूछी जाती है। NDA और cds दोनों ही में ही सिलेक्शन का जो प्रोसेस है वो सेम है। पहले रिटन एग्ज़ाम, फिर एसएसबी इंटरव्यू, उसके बाद मेडिकल टेस्ट, उसके बाद training. NDA में training जो है वो फोर इयर्स की training होती है। थ्री इयर्स की training NDA यानी कि National Defence Academy खड़गवासला में, और चौथे साल की training डिपेंड करती है कि आपने क्या चूज़ किया है। अगर आपने आर्मी चूज़ किया है तो आपकी एक साल की training ima यानी कि indianmilitary एकेडमी में होगी देहरादून में। और अगर आपने नेवी चूज़ किया है तो वन ईयर की training Indian naval academy Kerala में होगी। यदि आपने फ्लाइंग हाँ यदि आपने फ्लाइंग एंट्री के लिए अप्लाई किया है तो वन एंड हाफ ईयर की training IAFA यानी कि Indian air force academy Hyderabad में होती है। ये जो लास्ट ईयर की training है वही मायने रखती है। जब आप डायरेक्ट cds से आते हैं तो आपकी टेन टू एटीन मंथ या अप्रॉक्स वन ईयर की training होती है। इसमें भी I M A, I N A and I F A सबकी थोड़ी थोड़ी सी वेरी करती है, इसलिए मैंने बताया दस से अठारह महीने की training होती है। पासिंग आउट परेड के साथ training कंप्लीट होती है और आपको पोस्ट मिलती है लेफ्टिनेंट की, और कंधे पर लगते हैं डबल स्टार।
आई होप NDA और CDS का पूरा कंपैरिजन हमने अच्छे से बता दिया है। फिर भी आपको कहीं कोई डाउट हो या आपकी कोई क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में मेंशन करें, और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और हाँ, यदि चैनल पर नए हो तो हमें सब्सक्राइब करना ना भूलें। ऐसी ही इंटरेस्टिंग और इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स की फुल जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहें हमारे चैनल parakram Academy पर। ऐसी ही कुछ और इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ फिर से हाजिर होते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं। jaihind, जय भारत।